नमस्कार, छटा एपिसोड बोद का और बोद का मतलब होता है जानना हमारी जो जानने की ये नॉलिज गेन करने की जो यात्रा है ये चलती रहेगी आज हम अवतार के बारे में जो बात करने वाले हैं वो है भगवान विश्णू का छटा अवतार यानि परशुराम अवतार परशुराम अवतार की कहानी के बारे में क्या है कि परशुराम एक कॉनफ्लिक्ट में आ जाते हैं एक राजा से बिकरज परशुराम की जो पिता है रिशी जमदगनी उनकी हत्या हो जाती है परशुराम जो शत्रिय राजा है उनके अत्याचारों को खत्म करने के लिए उनका विनाश करते हैं और कहते हैं कि भगवान परशुराम ने 21 बार शत्रियों का विनाश किया था पृत्वी को शत्रिय विहीन किया था सो 21 बार जो किया इस से हमें क्या सीखने को मिलता है वो कि अगर एक बार में आपको success अचीव नहीं होती तो आप वापस प्रयत्न करो वापस try करो नहीं होती फिर try करो फिर try करो जब तक आपको success आपका aim फुल्फिल न हो जाए अचीव न कर लो try करते रहो consistency बहुत जरूरी है consistently try करना बहुत जरूरी है अगर आपके business में कोई परेशानी है जिसका solution आप निकालने की कोशिश कर रहे है जरूरी नहीं है एक बार में या पहली बार में ही उसका solution निकलाएगा try करते रहिए हिम्मत मत हारिए एक ना एक बार तो जरूर solution निकलेगा try करते ही रही है तो अगले episode तक का इंतिजार करेंगे और अगला episode बहुत special होने वाला है क्योंकि बहुत कुछ सीखने को मिलेगा अगले episode में हमारा channel जरूर subscribe कर लिजे और आपके सवाल भेशते रहिए बोध में आज इतना ही नमस्कार